अलेकुम आज पीर का दिन है 24 फरवरी 2020 और शाम पांच बच्छे का टाइम है आज मैं आई हूँ यहां पर यह आपको अभी मैं दिखाऊंगी इस बठीक का नाम है कीवी मिनी प्राइस यहां की दाद दिवार बुठीक है मतलब यहां पर आप ग्रोसरी शॉप भी कह सकते हैं यहां पर मुख्लिफ चीज़ें मुख्लिफ तरह से फिंकी जाती है जिसमें से बैटरी सबसे नीचे आपने बैटरी फिंकनी है उपर आपने बल सुछ वगएरा और तीसरा यहां पर आपने बल फिंके है यह टोकरियां लगी हुई है आप इस में सिद्ध चाहे टोकरी लीजिए चाहे आप यह ट्रॉली लीजिए और अपना समान जो है अराम से खरीग लिए यहां पर जूस लगें में मुख्लिस लगे इस टाइल के जूस है, मुख्री बराइटिया है इसके अंदर यह कॉला है, यहाँ पर लगीवी कॉला के प्राइस 26 क्रॉन है और यह फॉन्टा लगीवी है, इसकी भी प्राइस 26 क्रॉन तक है यह जो टिन में है, यह 18 क्रॉन की आपको मिलेंगी ये मटर लगे हुए हैं छोटे छोटे इनोंने पैकिट लगाए हैं ये 200 ग्राम का पैकिट है इसकी प्राइस आपको 33 क्रॉन में मिलेगी ये छोटे छोटे गाज रहे देखी कितनी खुब्सूरत इनोंने पैक की हुए है इसकी प्राइस आपको 17 क्रॉन में मिलेगी ये जातर लोग चलते पिटते खाते हैं हमारी तरह थोड़ी कि जी सबजी बस बिनानी है ये टोमाटर देखें कितने खुब्सूरत है इनके प्राइस इस वक्त 26 क्रॉन में आज आपको इतनी बड़ी वीडियो नहीं दिखाऊंग बस चलते फिरते चोटी सी क्योंके मुझे कुछ जल्दी है घर जाने की ये अंगूर लगें में यहां पर इनकी प्राइस यहां पर 20 क्रॉन है बारगेनिंग कुछ भी नहीं होती आएए और खरीदिये और पेमेंट कीजिए और जाएए जोंस फरूट जोंसी सबजी आपक ये शौपर से निकल आएगी नहीं जो चीज आपने उठाई जोंसी चीज चाहिए आपको अच्छा जी ये कॉन फ्लेक्स लगें में मुख्लिफ किसम के कॉन फ्लेक्स हैं बच्चों के लिए चॉकलेट्स फ्लेवर भी हैं ताकि वो खेलें भी और खाएं भी मज़े मज़ कॉन है शौपर साथ सद रखे होते हैं आप अपना एक शौपर इसमें से लीजिए और जितने आप किलो में चाहिए फ्रूट तो आपको डालिए उसमें और ये सब कुछ वो जब आप जाते हैं पेमेंट करने के लिए तो वहां पर वो खुद ही देख लेते हैं कितने किलो के हैं यह सब कुछ तो आपने उस हिसाब से पेमेंट करनी होती है यहां पर ब्रेड अगर आप ले रहे हैं तो कटिंग मशीन लगी हुई है यहां की जो ब्रेड है वो कटी हुई आपको नहीं लेती है यह फुल होती है आपने उसको जोंसी भी ब्रेड आपने खरीदी डाला और वो स्लाइस बन जाते हैं उसके यहां पर यह जो मिल्क पड़े हुए हैं यह उन लोगों के लिए हैं जिनको दूद से लर्जी है हम कभी सोच में नहीं सकते थे कि दूद से भी किसी को लर्जी होती है तो इसके अंदर यह देखिए यह सोया है सोया मिल्क है और यह सारे वो आइटम है जो लोग आम ब्रेड नहीं खा सकते उनको उससे भी लजजी होती है वो हज़न नहीं कर पाते हैं उन चीजों को यहां कैचप की पूतले लगी हुई है 28 क्राउं की यह यहां पर होट डॉग जब खाते हैं लोग जिसको हम यहां पर फॉल्सर कहते हैं तो उसके लिए यह बहुत ही अच्छे सैने पूता है यह आप उसमें इस्तमाल कीजिए बहुत ही टेस्टी हो जाता है खाने में मुख्लिफ टाइप के यह सूप रखे हुए हैं आप इनको लीजिए घर जाएए इसके उपर रेसिपी लिखी हुई है बनाएए और चार लोग खा सकते हैं सुपाराम से इनके मुख्लिफ प्राइस है उननीस वीज दस पंदरा सतरा इस तरह से टिन में भी बहुत सारे यह जैम जैली पड़े में यहां पर हनी पड़े हुए है यह देखिए यह औरिजिनल हनी है आपको पता है कि औरिजिनल हनी की क्या निशानी है उसकी यह निशानी है कि अगर आप नीम गरम पानी में उसको डालें तो वो असानी से नहीं खुलता तो ये आपको जो खालिस शहद है उसकी निशानी है और अगर आपने उसमें चीनी की अमेज़े शुई हुई है तो आप उसको गरम पानी में डालेंगे तो वो फूरण खुल जाएगा तो मेरे ख्याल में आइंद आप इहत्याद कीजिएगा अगर आपने गलती से कभी ऐसा कुछ खरीद लिया है तो नेक्स टाइम आप वो शहद मत खरीदिएगा ये यहां से मझे दूद लेना है इस दूद की कीमत यहां पर 18 क्रॉन है और ये खालिस दूद है इस पे लिखा हुआ है इसके अंदर आपको 4% फैट मिलेगी अच्छ जी यह इस यहां पर इसको कहते हैं लेट मिल्क इसमें कम फैट है ये देही की बहुत सारी वराइटी है जिसमें बहुत सारी फ्लेवर है पूदी की उपर इनकी प्राइस 19 क्रॉन नटारा क्रॉन है फ्रूट के साथ मिल्क्स होगा है ये नैच्रल देही पड़ा हुआ है प्राइस इसकी 27 क्रॉन है अच्छे जी आपको एक खास चीज मैं दिखाती हूँ ये देखिए है यहाँ पर इसको सोटेरिंग फूसे कहते है खिल दे सोटेरिंग योसलो ये ब्लू है इसका मतलब है आपने इसके अंदर प्लास्टिक की जो चीज़ें आप घर में इस्तमार करते हैं वो इसके अंदर टार लेंगे ये सब चीज़ें यहाँ पर फ्री मिलती है ये ग्रीन कलर का है इसमें आपने घर में जो आप कच्रा फेंकते हैं जिसे खाने पीने का कच्रा जो आप फेंकते हैं जो बच जाता है खाने पीने का समान रोटी सालन या इस तरह से भी कोई भी चीज वो आपने इसमें फिंकना है तो यह चीजें आपने घर के ही जब कच्रे में जब कच्रे घर के अंदर जो कच्रा फिंक रहे होते हैं तो उसी वक्त आपने यह साथ साथ अपने घर के कच्रे को तर्तीर से रखना है और इसको पिर उसी तरह के कंटेनर में फिंकना है अची यहाँ पर यह आपको देखने हैं यह जब हम कोई जूस या कोला की बोटले फ्लस्टिक कि जब हम खरीते हैं तो उन्हें हम कच्रे में नहीं फिंकते हैं यहाँ लाकर उसको डालते हैं और उसकी प्राइस जो हमने पहले से pay की हुई होती है ये लिकी हुई आ भी रही है 2 क्रौन है और 3 क्रौन है वो हमें यहां पर वापिस मिल जाती है लिस्ट तो वो हम जब जाते हैं payment करने के लिए तो वो हमारे उस में से minus कर लेते हैं या फिर वो हमें अगर हम चाहें तो हमें वो पैसे दे देतें तो ये चोटी सी मैंने आज वीडियो बिनाई है उमीद है कि आपके पसंद आएगी इतनी कफसील से नहीं मैं बना रही है ठीक है जी अपना ख्याल रखिए अपने साथ अपने घर वालों का ख्याल रखिए खुश रहिए और अपने साथ रहने वालों को भी खुश रखिए दौाओं में याद रखिए अला हफिज